सभी को प्रणाम। आज जो चर्चा होगी आपकी, एक पेपर लेके आए हैं जिसमें इकोनॉमी और ज्योग्राफी के क्वेश्चन हैं। अब आपका एग्ज़ाम नियर अबाउट है और बहुत जल्दी ही हो भी जाएगा और उम्मीद भी है कि जो है एग्ज़ाम आपका ऑन समय पर होगा। तो उसी की आज आपकी तैयारी को जो है टेस्ट करते हैं कि क्या क्या आपका प्रदर्शन रहता है। तो देखिए, कुछ पचास क्वेश्चन इकोनॉमी और ज्योग्राफी के रहेंगे। सभी को ही गुड इवनिंग, गुड मॉर्निंग और भी गुड इवनिंग जो बोल रहे हैं, गुड मॉर्निंग। सब ठीक है मामला? चलिए, सभी लोग जहां तक है उम्मीद है कि आ ही चुके हैं, तो शुरू कर दिया जाए कहानी को। ओके, सभी को चलो, सब आ चुके हैं। गुड मॉर्निंग सभी को ही। बहुत लंबे समय के बाद मुलाकात हो रही है। चलिए, अब आपके सामने समय ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए पहला प्रश्न आपके सामने यह आ रहा है। देखिए, अब थोड़ा सा इसमें जो है हम वार्तालाप भी करेंगे कि इससे क्या क्या एंगल आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो देखो, पहले इकोनॉमी से ही शुरू हो रहा है, तो इकोनॉमी के देखिए क्या क्या प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। अब आंसर आप बताते जाइए और बाकी मैं इसमें संशोधन करता हूं। अब देखो, पहला प्रश्न जो आपके सामने है वह है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की मूल विशेषता क्या है। तो इसका मतलब क्या है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होता क्या है, या हमने बताए थे आपको जो अर्थव्यवस्था के क्या होते हैं, तीन प्रारूप होते हैं। अब वो तीन प्रारूप में एक है आपका पूंजीवादी, एक होता है आपका साम्यवादी और एक होता है आपका क्या, मिश्रित अर्थव्यवस्था। अब यहां आपको आंसर लगभग सभी का ठीक है, सबकी तैयारी ठीक हो रही है। तो आंसर है यहां डी, यानी उत्पादन के साधनों पर निजी प्लस व्यक्तिगत स्वामित्व। अब पूंजीवाद का मतलब ही यही था कि अर्थव्यवस्था को क्या करना है कि बाजार के ऊपर छोड़ देना। इसका क्या होता है, मेन ही पर्पज रहता है, यानी यहाँ सरकार का कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ लेना देना किसका होता है, मार्केट का, यानी निजी क्षेत्र के लिए क्या कर दिया जाता है, यहाँ छोड़ दिया जाता है। जहां जो है सरकार का हस्तक्षेप हो जाएगा तो उस इकोनॉमी को कहा जाता है साम्यवाद, या जहां दोनों की ही विशेषता होंगी तो उसको क्या कहते थे हम, मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो यहाँ प्रश्न क्या पूछा है देखिए कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की मूल विशेषता, तो मूल विशेषता यही हुई क्या, डी वाला, उत्पादन के साधनों पर निजी या बाजार का स्वामित्व होना चाहिए। दूसरा प्रश्न देखिए, सेकंड नंबर ये दिख रहा है आपको कि पिछले दशक के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र का महत्वपूर्ण विकास हुआ है। तो अब यहां से देखिए आप किस क्षेत्र का महत्वपूर्ण विकास हुआ है। देखो हाँ, सभी लोग दे रहे हैं सी आंसर, तृतीयक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र और खनन। अब यहां पर प्रश्न को ध्यान से समझिएगा थोड़ा सा, क्या लिखा क्या है, दशक की बात हो रही है यहाँ। दशक का मतलब हुआ यहाँ दस वर्ष में बात हो रही है। तो दस वर्ष में देखेंगे तो इंडिया की जो इकोनॉमी है ये जो है तीन सेक्टर से मिलकर बनी होती है, कृषि, उद्योग एंड तीसरा है आपका सेवा क्षेत्र। इसी कृषि को कहा जाता है प्राइमरी क्षेत्र, इसको सेकेंडरी और इसको टर्सरी। तो योगदान अगर आप देखेंगे तो सर्विस सेक्टर का जो है सबसे ज्यादा बढ़ा हुआ है, तो आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट, अब देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है, देखिए तीसरा प्रश्न वही आ गया जो अभी हमने डिस्कस किया था कि मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है। इसका आंसर बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर थर्ड का B B B B B B B सभी सही तो है। तो तैयारी तो आपकी जो है बहुत बेहतर चली रही है, जब आंसर बढ़िया दे रहे हैं तो इसका मतलब इतना तनाव क्यों लेते हैं आप लोग। सबका बढ़िया है आंसर, ठीक है। यानी यहाँ क्या है देखो, जहां राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में क्या होना चाहिए, अभी बात किया था हमने, सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र दोनों क्या हो वहां पर वृद्धिमान हो, तो उसको क्या कहते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था। इससे पहले ही क्वेश्चन में हमने जो है डिफाइन कर दिया था कि अर्थव्यवस्था के तीन मॉडल होते हैं, तो वो चीज हो जाए। अब देखो, अच्छा सिंपल क्वेश्चन था ये है, फिर टफ क्वेश्चन आप बताइए। <laughs> तो थोड़ा सा जो है प्रश्न कुछ क्या रहते हैं, सिंपल ही रहते हैं, और प्रश्न कुछ क्या रहते हैं, टफ रहते हैं। ये ध्यान रखिएगा एग्जाम निकालने के लिए। एक चीज मैं बता दूं आपको, आपको लग रहा होगा ये सिंपल होते हैं, 50% क्वेश्चन क्या होंगे, इजी होंगे, और 50% क्वेश्चन क्या होते हैं, टफ होते हैं। ये 50% क्वेश्चन को हर कोई सॉल्व कर लेता है। असली कलाकारी यह है कि जो ये 50% इन क्वेश्चनों को जो है जो ट्रकल करेगा उसी का एग्जाम निकलेगा। अभी आप कहते हैं सिंपल है, अब आगे आपके सामने देखिए, एक उपभोक्ता साम्यावस्था में कहलाएगा यदि, अब बताइए क्या होगा, साम्यावस्था का मतलब क्या होता है, अब निकालिए इसका आंसर। अब समय क्यों लग रहा है, अब जल्दी से लीजिए आंसर जो है, समय क्यों दे रहे हैं। हाँ, जिन लोगों का भी आंसर आ रहा है, अब एक दूसरे को देख के कॉपी करके दे रहे हैं, फटाफट आंसर नहीं दे रहे हैं। जो एक दे रहा है तो उसके पीछे ए, ए, ए शुरू हो जा रहा है। हाँ, आंसर इसका ए ही है। वह आय के एक निश्चित स्तर पर, यहां ध्यान रखेगा, आय का क्या करें, एक निश्चित स्तर पर अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर ले तो उसको कहेंगे हम साम्यावस्था। साम्यावस्था का मतलब ए बराबर बी।
ये ध्यान रखिएगा। अब ए बराबर बी का मतलब यहाँ अगर उसकी आय की बात करें या उसका क्या कर लें यहाँ व्यय, अगर आय सौ है और व्यय भी क्या हो जाए सौ हो जाए तो क्या है आपका साम्यावस्था में हो गया। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, ए आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, अब समावेशी समृद्धि के लिए क्या आवश्यक होता है इसको बताइए। समावेशी समृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? Answer number fifth. अब समावेशी का मतलब क्या है, इंक्लूसिव है, यानी हर क्षेत्र में होना चाहिए। तो आपको जो है तीन के तीन क्षेत्र दिख रहे हैं तो डेफिनेटली तीन क्षेत्रों में होगा, तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा आपका डी। यहाँ हमने बात कर रखा था आपसे समावेशी विकास, और दूसरा हम डिस्कस करते थे सतत विकास। और समावेशी विकास का मतलब ही था कि चौतरफा विकास होना चाहिए। क्या होना चाहिए विकास? चौतरफा। चौतरफा का मतलब चारों तरफ, कौन सा आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक सभी क्षेत्र में क्या होना चाहिए, विकास होना चाहिए, यानी सबका विकास होना चाहिए। तो वो कहलाता था समावेशी विकास। फिर सतत विकास में हमने क्या कहा था, जब इसी में आप क्या कर जोड़ देंगे, पर्यावरणीय विकास को जोड़ दोगे तो ये हो जाएगा आपका क्या, सतत विकास। तो इसका आंसर क्या हो गया, डी, यानी सभी इसमें शामिल होंगे। नेक्स्ट देखिए, अब एक्स देश में आर्थिक समृद्धि, अब आ गया इकोनॉमिक ग्रोथ, अनिवार्य रूप से होगी यदि। अब दो शब्द फिर हमने बात किया था आपको इकोनॉमी के स्टार्टिंग में, एक लिखा था हमने आर्थिक समृद्धि और दूसरा होता है टर्म आर्थिक विकास। अब हमने उस समय बात किया था कि दोनों एक जैसी अवधारणाएं नहीं हैं, दोनों ही अलग-अलग हैं, इनमें जो है माइनर अंतर होता है। तो अब आर्थिक समृद्धि जब हमने वहां पर डिस्कस कर रखा था, आर्थिक समृद्धि का मतलब होता है मात्रात्मक अवधारणा। मात्रात्मक का मतलब है यहाँ संख्या से, यानी संख्या में वृद्धि होना। जैसे हमने क्या कहा था कि जीडीपी में अगर बढ़ोतरी हो रही है तो आर्थिक समृद्धि है, लेकिन इस बढ़ी हुई जीडीपी का प्रत्येक वर्ग को अगर फायदा हो तो उसको हम कहते थे क्या, आर्थिक विकास। तो यहाँ आर्थिक समृद्धि की बात हो रही है कि एक्स देश में आर्थिक समृद्धि अनिवार्य रूप से होगी, तो किसके कारण होगी अनिवार्य रूप से? कुछ का आंसर डी आ रहा है, किसका सी आ रहा है, सी डी में कंफ्यूजन है। अब समृद्धि अभी हम बता रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न की मात्रा पर जाइए, मात्रात्मक अवधारणा है कह रहे हैं, क्वांटिटी। अब मात्रात्मक का मतलब है उस देश में क्या होना चाहिए, पूंजी का निर्माण। यही तो था समृद्धि का मतलब क्या है, पूंजी का निर्माण होना चाहिए। तो वो क्या कहलाएगा आपका, आर्थिक समृद्धि वहां अनिवार्य रूप से होगी। अगर पूंजी का निर्माण हो रहा, पूंजी का निर्माण होगा तो डेफिनेटली क्या होगा, ग्रोथ रेट वगैरह बढ़ जाएगी। अब ग्रोथ रेट बढ़ जाए, अगर वो प्रत्येक वर्ग में उसको फायदा होगा तो हम उसको आर्थिक विकास कहेंगे। लेकिन अगर ग्रोथ रेट बढ़ रही है सिर्फ, तो उसको हम क्या कहेंगे, सिर्फ आपका आर्थिक समृद्धि कहेंगे। तो आंसर होगा सी। अब आइए नेक्स्ट, देश की वृद्धि में निम्न में से कौन सा अनार्थिक तत्व है, यानी अनइकोनॉमिक जो है इसमें क्या दिखाई दे रहा है आपको, सामाजिक व्यवहार, प्राकृतिक संसाधन, शक्ति संसाधन या पूंजी संसाधन। अब यहां एक क्या लिखा है, अनार्थिक, एक होता है आर्थिक। शब्द को ध्यान से पढ़ेगा, इसका मतलब ये मत समझेगा कि वो मिसप्रिंटिंग हो रहा है, मिसप्रिंटिंग नहीं है, अनार्थिक की बात हो रही है, आर्थिक की नहीं। तो आर्थिक संसाधन तो आपके पास प्राकृतिक संसाधन होते ही हैं, शक्ति संसाधन होते ही हैं, पूंजी तो उससे ही लेना देना ही है। तो यानी इसका मतलब सामाजिक व्यवहार, तो सोशल बिहेवियर जो है इसका कोई आर्थिक पूंजी वाला उपकरण नहीं हुआ। तो आंसर हो जाएगा आपका ए। तो आंसर क्या है इसका, ए, सेवन का। हाँ बहुत बढ़िया, सभी का ए है। अब देखिए फिर से, मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत आती है साक्षरता दर, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा तथा तीसरा फैक्टर कौन सा है, इसको बताइए आप। मानव विकास सूचकांक में तीन जो है पैरामीटर रखे जाते हैं, एक तो लिटरेसी, एक देखिए बर्थ लिखा हुआ है, जीवन प्रत्याशता क्या है कि आपका लिविंग स्टैंडर्ड क्या है, तीसरा हम रखते थे क्या। अब देखिए यहां थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है। अब यहां पर यूएस डॉलर भी है, यहां पर भी यूएस डॉलर है और यहां पर भी यूएस डॉलर है। क्या यूएस डॉलर में उसमें कोई वार्तालाप है? तो इसको देखिए, हाँ देखिए सब हिंट पकड़ के अब कर ले गए। तो यानी यूएस डॉलर का उससे कोई लेना देना नहीं है। यानी यहाँ क्या देखी जाती है, क्रय क्षमता, यानी प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पादन, तो डॉलर से कोई उसका लेना देना नहीं हुआ। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, बी, इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। फिर आ जाइए, देखिए ये प्रश्न भी पूछा गया है और आगे भी पूछे जाने की संभावना होगी। अब आपके सामने प्रश्न दिख रहा है, पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र पर्यावरणीय क्षति एवं प्रति व्यक्ति जीडीपी के मध्य संबंध दर्शाता है। इस पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र का आकार किस प्रकार का बनता है, यानी जो आपका कर्व बनेगा वो कर्व किस टाइप का होगा, इसका आंसर बताना है। प्रश्न नंबर नाइन।
पता नहीं है, ठीक है, ये भी सही है, ये भी तरीका है। आज बात भी करेंगे आपसे कि पेपर को कैसे अटेम्प्ट किया जाएगा और कैसे आपका जो है एग्जाम जो है क्या होना चाहिए, निकलना चाहिए। जहां पता नहीं है तो नहीं पता है, बहुत बढ़िया है, ये अप्रोच भी होनी चाहिए। तो यहां पर इसका आंसर है यू आकार का बनता है। क्या बनता है? यू आकार का, यानी नाइन्थ का आंसर ए। नेक्स्ट देखिए, एक पुस्तक का नाम है प्लानिंग एंड द पुअर, पुस्तक के लेखक कौन है? कभी कभी ऐसे प्रश्न भी पूछ दिए जाते हैं इकोनॉमी के कि प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है। अभी जो जो भी समस्या होगी वो सब एक्सप्लेन कर देंगे। प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक, हाँ सभी लोग ठीक दे रहे हैं, बी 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 ठीक है, बी एस मिन्हास का है ये बुक। अब देखिए योजना के कोर सेक्टर का तात्पर्य क्या है? कोर एरिया की बात हो रही है, अलेवेंथ क्वेश्चन। कोर एरिया किसको मानते हैं? कृषि को माने, रक्षा को माने, लोहा एवं इस्पात उद्योग को, या चयनित आधारभूत उद्योग को रखेंगे? इसमें किसको रखेंगे आप? कोर सेक्टर। कुछ ए कह रहे हैं, कुछ डी कह रहे हैं, कुछ D D D D, A भी है, डी भी है, ए भी है, डी भी है, अधिकांश डी है। तो आंसर इसका कोर एरिया में आधारभूत उद्योग ही आते हैं, यानी जो आपके क्या है बेसिक उद्योग होंगे वही क्या कहलाते हैं, कोर सेक्टर कहलाता है। जैसे हम कोर इन्फ्लेशन पढ़ रहे थे तो इंडस्ट्री में भी कोर इन्फ्लेशन क्या हुआ, जो आधारभूत उद्योग होंगे उनको क्या कहा जाता है, कोर सेक्टर के नाम से जानते हैं। अब देखो भारत में योजना आयोग की ये बहुत ही फैक्ट है, लेकिन ये प्रश्न बार बार रिपीट होता है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई या नीति आयोग की स्थापना कब हुई, ऐसे करके प्रश्न पूछा जाता है। बारहवें का आंसर लगाइए जल्दी, फैक्ट है बिल्कुल सबका सही है, 12 मार्च 1950 को और 1 जनवरी दो हजार, एक जनवरी 2015 को क्या बना, इसको प्रतिस्थापित करते हुए आपका नीति आयोग। या तो नीति आयोग पूछ सकता है आपसे या क्या पूछ सकता है आपसे, योजना आयोग। तो योजना आयोग 15 मार्च 1950। नेक्स्ट देखिए योजना पत्रिका, ये वाला प्रश्न ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कुछ आती हैं मैगजीना आती हैं इकोनॉमी की, जिसमें जो है योजना आती है, तो योजना का जो प्रकाशन है वो कहाँ से होता है? एक दो हजार, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग, ठीक है।
इस प्रश्न का आंसर दीजिए, योजना आयोग का जो है, ये जो योजना है पत्रिका, इसका प्रकाशन कहाँ से होता है? इसका प्रकाशन होगा सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, यानी इसका आंसर बी है। नेक्स्ट, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया है? कृषि सेक्टर ने जो पंचवर्षीय योजना है वो कौन सी योजना ऐसी थी जिसमें जो है नेगेटिव ग्रोथ रेट? अब तीसरी आएगी क्योंकि वहीं पर हमको जो है क्या करना पड़ा था, ग्रीन रिवॉल्यूशन वाला जो कॉन्सेप्ट था तभी तो हमें ग्रीन रिवॉल्यूशन लाना पड़ा था। तो तीसरी में हमारा क्या था, ग्रोथ रेट नेगेटिव थी, क्योंकि इकसठ बासठ में चाइना के साथ युद्ध हो गया, फिर पैंसठ में हमारा पाकिस्तान का साथ युद्ध हुआ, तो उसी के बाद हम क्या बढ़े, फिर ग्रीन रिवॉल्यूशन की तरफ को बढ़े। तो इसका आंसर ए। अब ये वाला जो है सिंपल प्रश्न है, राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हाँ ए, ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए राष्ट्रीय आय निरूपित करता है। अब राष्ट्रीय आय की परिभाषा आपसे पूछना चाह रहा है कि इसमें से राष्ट्रीय आय की परिभाषा क्या होगी, बताइए इसका राष्ट्रीय आय की परिभाषा क्या हुई? ये मूल्य हाउस लिख दिया है, ये मूल्य ह्रास है, ठीक है, यहाँ मैंने संशोधन कर दिया, मूल्य ह्रास। और जगह भी कहीं पर होगा तो वहां पर देख लीजिएगा, और कहीं नहीं है, यहीं पर है मूल्य ह्रास। क्या आंसर होगा इसका? राष्ट्रीय आय की गणना जो है बहुत बेहतर तरीके से पढ़ा था हमने, एक चैप्टर ही पढ़ा था, पहले जीडीपी पढ़ ले थे, फिर जीएनपी पढ़ा था, फिर एनएनपी पढ़ा था, फिर जाके राष्ट्रीय आय निकाल ले थे। तो राष्ट्रीय आय के लिए निकालने के लिए हमने आपको फॉर्मूला भी बताया था, मूल्य ह्रास को घटाएंगे, उत्पादन को जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। सी इसका क्या होगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, एक रुपए के भारतीय नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सिंपल प्रश्न है। सत्रह, वित्त मंत्री करता है या वित्त सचिव करता है?
सिंपल प्रश्न है, सचिव करेगा, वित्त मंत्री नहीं करता है। इसका आंसर क्या है? बी। अब देखिए यहां देखो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नोट निर्गमन विभाग को न्यूनतम कितने मूल्य का स्वर्ण स्टॉक हमेशा रखना चाहिए? जब हमने जो है नोटों के निर्गमन की आपको पद्धति बताई थी तो उसमें दो पद्धतियों की बात की था। एक था क्या था, न्यूनतम आरक्षी प्रणाली, और दूसरा क्या था, अनुपाती आरक्षी प्रणाली। अब देखिए अनुपाती वाला जो था ये विकसित देशों के लिए था, विकसित देश इसको अपनाते हैं, और विकासशील देश या भारत जो है इसको अपनाता है। यानी यहाँ मिनिमम हमको क्या रखना पड़ता था, रिजर्व रखना पड़ता था। उसमें से 200 करोड़ का क्या रखना पड़ता है, रिजर्व। अब उस 200 करोड़ में से कुछ 85 और 115 करोड़, तो 115 करोड़ जो है आपको क्या रखना पड़ेगा, यहाँ पर गोल्ड रखना पड़ता था, और 85 करोड़ क्या रखना पड़ता है। अब ध्यान से समझिएगा इसका आंसर क्या है, डॉलर रखना पड़ता है, 115 जो है गोल्ड, सही करिए उसको। आंसर क्या है इसका, बी। ये जो है होगा आपका डॉलर नहीं, इसको भी हमने क्या कहा था, विदेशी मुद्रा रखा जाएगा, फॉरेन करेंसी, जो हार्ड करेंसी होगी वो कितना होगा, पिचासी करोड़, और बचा हुआ 115 करोड़ आपका क्या होगा, आपका गोल्ड। नेक्स्ट, किसी अर्थव्यवस्था में ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं जहां त्वरित मुद्रास्फीति के साथ वृद्धि धीमी गति से होती है? इन्फ्लेशन वाला चैप्टर से आ गया है प्रश्न, देखिएगा कि क्या कह रहे हैं, मुद्रास्फीति तेज है लेकिन विकास नहीं हो पा रहा है, तो इसको क्या कहते हैं? थोड़ा सा टर्मोलॉजी में थोड़ा सा अंतर हो सकता है, लेकिन इसका आंसर क्या होगा, सी। इसको हम क्या कहते थे, समृद्धि रहित मुद्रा स्फीति, या इसको हम स्टैग इन्फ्लेशन के नाम से भी जानते थे। अरे अवस्फीति कहाँ ले जा रहे हैं, देखिए मैंने कहा था ना जब मैं पढ़ा रहा था, आप बिल्कुल इसको जो है प्रश्न को जो है ऐसे प्रश्नों को गलत करेंगे तो बी इसका हुआ नहीं, रुकी हुई स्फीति संबंधित गतिरोध लिखा है देखो यहाँ ये, तो इसका मतलब ही क्या है, समृद्धि रहित स्टैग इन्फ्लेशन, तो इसका आंसर होगा सी। निम्न में से कौन, और स्टैग इन्फ्लेशन में हमने बताया भी था कि जो है ये जो है फिलिप्स कर्व को फॉलो नहीं करता, देखिएगा ये स्ट्रेट जाता है, यानी एक तरफ इन्फ्लेशन बढ़ेगी, एक तरफ बेरोजगारी दर भी बढ़ती है, तो यही कहलाता है आपका स्टैग इन्फ्लेशन। बीस में आइए नेक्स्ट, निम्न में से कौन मुद्रा स्फीति से सर्वाधिक लाभ, अब इन्फ्लेशन का हमने आपको इंपैक्ट बताया था कि किसको फायदा होता है और किसको नुकसान होता है, तो यहां देखिएगा ऋण देने वाले को घाटा होता है और ऋण लेने वाले को क्या होता था, फायदा होता था। तो ये आंसर आपका क्या हो गया, बी। क्या हुआ, बी आंसर राइट। नेक्स्ट, देखिए सिडबी की स्थापना की गई, सिडबी जो बैंक है उसका उद्देश्य क्या था? SIDBI. Next 21, question number 21 का आंसर बताइए क्या है? बी कह रहे हैं, ठीक है, सिडबी का नाम ही है सिडबी, तो यानी यहाँ नाम ही आ रहा है small industrial development bank of India. 1990 में कहाँ था इसका हेडक्वार्टर? लखनऊ। लखनऊ में है तो स्मॉल इंडस्ट्रियल लग रहा है तो कहाँ दिख रहा है आपको? लघु स्तरीय उद्योगों को वित्तीय सहायता प्रदान करने हेतु सिडबी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक राजकोषीय नीति, राजकोषीय नीति का मतलब फिस्कल पॉलिसी। अब फिस्कल पॉलिसी क्या थी? सरकार की आय एवं व्यय से संबंधित होती थी। आय एवं व्यय यानी आय को बढ़ाने के लिए और व्यय को प्रबंधित करने के लिए जो नीतियां बनाई जाती हैं उन नीतियों को हम क्या कहते थे? राजकोषीय नीतियां कहते थे। तो इसमें राजकोषीय नीति में से कौन सा आएगा कि विदेश नीति कह रहे हैं, कुछ सी भी कह रहे हैं, कुछ डी भी कह रहे हैं। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, सरकार की आय को बढ़ाने के लिए और व्यय को प्रबंधित करने के लिए। सभी लोगों का अभी तक आंसर इसमें गलत आया है, बाद में बात करेंगे जो है क्यों गलत दे रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं और क्यों छोड़ना चाहिए प्रश्नों को। फिलहाल आप अटेम्प्ट कीजिए। सी ए अभी तक भी कोई राइट आंसर में नहीं पहुंचा। हाँ एक पहुंच गए हैं, चित्रा सजवान जो है राइट आंसर में आ रहे हैं। ये है आंसर बी, टैक्स। अरे यहाँ टैक्स जो है आय का पार्ट, सरकार का सबसे बड़ा पार्ट क्या होता था? कर, चाहे वो प्रत्यक्ष हो चाहे अप्रत्यक्ष हो, इनडायरेक्ट। तो ये किसका पार्ट हो गया? राजकोषीय नीति का। अब विदेश नीति जो है राजकोषीय से क्या मतलब है उसमें? और इसका जो ब्याज दर जो आप आंसर लगा रहे हैं ये जो है मौद्रिक नीति का पार्ट है। किसका पार्ट है? मौद्रिक नीति। ये आरबीआई जारी करती है, तो आरबीआई इससे थोड़ी है राजकोषीय नीति से लेना देना। अब उत्पादन का भी इससे कोई लेना देना नहीं है, तो इसका आंसर क्या हुआ? कर यानी टैक्स जो है क्या होगा, इस राजकोषीय नीति का पार्ट है। परिभाषा में जाइए, सरकार की आय बढ़ाने के लिए और व्यय को प्रबंधित करने के लिए जो नीतियां बनाई जाएंगी उस नीति को कहेंगे आप राजकोषीय नीति। अच्छा इसमें लिखा क्या है, एक मिनट एक मिनट, प्रश्न में भी जो है शायद गलती कर गया, राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, एकदम सही है, एकदम सही है। आप आइए आइए, आप सही लगा रहे हैं आप आंसर। प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू, एकदम सही है, एकदम सही है। अब आगे आप आंसर सही में ठीक है। विदेश नीति इसका पार्ट नहीं होगा, लेकिन इसका इस प्रश्न में भी मुझे जो है गलती दिखाई दे रही है। उपकरण नहीं है से बेहतर होगा कि इसको थोड़ा सा संशोधन करेंगे हम, क्योंकि इसमें ये उपकरण भी नहीं है, ये प्रश्न यहाँ पर से हटेगा। ओहो, ये तो गड़बड़ होता लग रहा। अब इसमें जो है ये मामला ही गड़बड़ गया, क्या हो गया, ये दिक्कत आ गई, ये प्रश्न ही क्या हो चुका है, ब्लैंक हो चुका है। चलो इसमें बात करेंगे आगे, कैसे आएगा ये, नहीं आ रहा है, यहाँ ब्लैक हो गया। थोड़ा सा टेक्नोलॉजी में मैं भी जो है पीछे ही हूँ। चलो इस प्रश्न में लास्ट में एक बार मैं फिर से डिस्कस करूंगा। मुझे पता है वो प्रश्न जो है मेरे पास पेपर होगा, उसको निकालेंगे, उसको डिस्कस करेंगे। पहले इसको आगे बढ़ा दें। चलिए इसको देख लीजिए पहले, उस प्रश्न को लास्ट में मैं डिस्कस करूंगा। उसमें जो है विवाद दिख रहा है, वो टाइपिंग मिस्टेक है, उसमें कुछ ना कुछ समस्या आ रही है, क्योंकि उसमें जो है ब्याज वाला भी पार्ट जो है राजकोषीय नीति का पार्ट नहीं है, विदेश वाला भी नहीं है। उसमें होना चाहिए था कि जो है कौन सा है करके टूल्स। अब इस क्वेश्चन के तरफ को आइए, फिर आगे बात करते हैं। अब इस प्रश्न का आंसर दो। कोई देश ऋण जाल में फंसा हुआ है माना जाएगा यदि, कब फंसा हुआ ऋण जाल में जो है माना जाएगा, इसको देखिए। अब हमेशा ही आना है, हमेशा ही आए हैं। प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री का देखिए क्या आंसर लगा रहे हैं, इसका आंसर दीजिए। ए कह रहे हैं, बी कह रहे हैं, कुछ कुछ ए है, कुछ डी है, कुछ बी भी है, बी भी है, डी भी है, बी डी बी डी चल रहा है, बी भी चल रहा है। डी कैसे लगा रहे हैं, विश्व विश्व बैंक बकाया तथा नए ऋण पर बहुत अधिक ब्याज की दर वसूल करता है। ये तो कोई आंसर ही नहीं हुआ उसका। और ए भी कुछ कह रहे हैं, इसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा लागू की गई शर्तों को मानना पड़ता है। अरे हम यहाँ कह रहे हैं कि कोई देश ऋण के जाल में फंसा हुआ है, वो कब फंसा होगा, इसमें आईएमएफ की और वर्ल्ड बैंक की कहां से बात आ गई, इन दोनों को तो हटाइए पहले। कोई देश ऋण के जाल में है, अगर आपको अगर ऋण ले रखा है तो उसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो यहाँ ए और बी डी तो पहले ही एलिमिनेट हो जा रहे हैं, इनका कोई लेना देना नहीं है। अब बी में देखिए, इसे बकाया ऋण पर ब्याज को चुकाने के लिए उधार लेना होता है। मेरे ख्याल से ये आंसर राइट हो गया। जो आपने ऋण ले रखा है उसको चुकाने के लिए भी आपको जो है ऋण फिर से लेना पड़ जाए, तभी तो आप जाल में जो है ट्रैप होंगे। तो उस जाल में फंसने के लिए आंसर क्या होगा आपका, बी आंसर होगा। इसे बकाया ऋण पर ब्याज को चुकाने के लिए उधार लेना पड़ता है। नेक्स्ट, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमिक सर्वे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है।
इसका आंसर सीधे बता दीजिए, आप वैसे ही बता देंगे। इकोनॉमिक सर्वे कौन जाता है, वित्त आयोग या वित्त मंत्रालय? इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, एक वित्त आयोग है, अब डी लगा दे, देखो मैंने कहा ना कंफ्यूज होगा यहीं पर, सभी डी लगा रहे, वित्त आयोग, वित्त आयोग। इकोनॉमिक सर्वे वित्त आयोग से लेना देना नहीं होता है, ये वित्त मंत्रालय से होगा, जो बजट से पहले पेश करता है वित्त मंत्रालय, वो होगा इसका आंसर। वित्त आयोग अलग है, फाइनेंस मिनिस्टर वो जो है राज्यों में जो है करों का कितना हिस्सा होगा उसके लिए रिकमेंडेशन देता है, तो आंसर सी। अब आ जाओ इकोनॉमी की तरफ को। अब ये टेरा रोसा है, ठीक है, टेरा रोसा पढ़ा होगा आपने, टेरा रोसा का प्रारूपिक विकास उस भाग में होता है। अभी टेरा रोसा है क्या, देखिए 25 का आंसर लगाइए इसको। अब कितना पढ़ रखा है, थोड़ा सा आएगा भी। ए अरे सभी ने पढ़ रखा है, वाह बढ़िया। इसका मतलब तैयारी आपकी क्या है, युद्ध स्तर पर बढ़िया चल रही है। हाँ बिल्कुल सही आंसर है चूना प्रधान। यानी ये टेरा रोसा जो क्या थी, एक मिट्टी थी जिसको हम ब्राजील में जानते थे, जहां चूना प्रधान संरचना ज्यादा हो वहां की जल में धुलन क्रिया के माध्यम से क्या होता है, टेरा रोसा मिट्टी का विकास होता है। ये जो है कहुआ की कृषि के लिए ज्यादा जानी जाती है और ब्राजील में इन्हीं को क्या कहते थे हम, फेजेंडा, कहुआ के मैदान। सबका ठीक है, वेरी गुड। अब आइए निम्न में से कौन घास का मैदान नहीं है, इसको थोड़ा सा पढ़िएगा, देखिएगा क्या कह रहे हैं, निम्न में से कौन घास का मैदान नहीं है। 26। अब देखो यहाँ लानोस भी है, स्टेपी भी है, डाउन्स है, और एक शब्द आ रहा है सेलवास। ये सेलवास घास का मैदान नहीं है, ये जो है आपका क्या है, अमेजन वनों को सेलवास कहा जाता है। क्या कहा जाता है, अमेजन वनों को क्या कहते हैं, सेलवास। बाकी स्टेपी और ये डाउन्स जो है ये आपके टेम्परेट ग्रासलैंड हैं, शीतोष्ण घास के मैदान, शीतोष्ण घास के मैदान। और ये जो लानोस था वेनेजुएला में कहा जाता है, ये क्या हो जाता है आपका उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान। दोनों घास के मैदान में अंतर था, एक लंबी घास है और एक छोटी घास थी, वहां मिट्टी उर्वर पाई जाती है, यहाँ प्राकृतिक आग लगने की घटना। ठीक है, नेक्स्ट। अब इरेबस ज्वालामुखी कहाँ आता है, जल्दी बताइए। रिंग ऑफ फायर वाला है इसमें कॉन्सेप्ट, अटलांटिक सागर में आता है या आर्कटिक सागर में आता है या अंटार्कटिक महाद्वीप में आता है या उपरोक्त में से कहीं नहीं आता।
सी सी सी। हाँ, कहाँ आता है? अधिकांश लोग चुपचाप बैठे हैं, कुछ लोग दे रहे हैं अंटार्कटिका में। टेरर और एरेबस बताया था हमने, टेरर और एरेबस जो आते हैं ये कहाँ के थे? अंटार्कटिका से। ये रिंग ऑफ फायर वहीं से शुरू हो रही थी, सी आंसर। अब देखो यहाँ पर्वत निर्माणकारी हलचलों में सबसे पुरानी कौन सी हलचल, इसमें देखिए हर्सियन पर्वत भी है, अल्पाइन पर्वत भी है, कैलेडोनियन पर्वत भी है और प्री कैम्ब्रियन पर्वत भी है। इसका मतलब है ये क्वेश्चन जो बना हुआ है, हमने बताया था पर्वत, एक तो हमने उत्पत्ति के आधार पर बात की थी कि उत्पत्ति के आधार पर पर्वत कितने प्रकार के होते हैं, और दूसरा हमने बात किया था युग के आधार पर यानी एरा के हिसाब से। तो उत्पत्ति के हिसाब से चार थे आपका, प्राचीन बलित पर्वत, भ्रंशोत पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत, ये वाला। और यहाँ युग के आधार पर पूछ रहा है तो सबसे प्राचीन युग यानी सबसे पहला युग कौन सा है, तो ये डेढ़ सौ करोड़ वर्ष पहले यही शुरू होता था, प्री कैम्ब्रियन एरा यानी डेढ़ सौ करोड़ वर्ष पूर्व। और इसी एरा में आपका अरावली और क्या बनते थे, विंध्यन पर्वत। अरावली स्टार्टिंग में और विंध्यन पर्वत क्या बनता था आपका लास्ट। तो यानी सबसे प्राचीन कौन सी होगी यहाँ पर, प्री कैम्ब्रियन, फिर उसके बाद कैलिडोनियन आता था, फिर हर्सियन आता था, फिर अल्पाइन पर्वत आते थे। अगर इसका सीक्वेंस में भी अगर आपको क्रोनोलॉजी में पूछ ले तो प्री कैम्ब्रियन, कैलेडोनियन, हर्सियन, फिर क्या आता है आपका अल्पाइन, या इन्हीं पर्वतों को हम क्या कहते थे, टर्सरी पर्वत के नाम से, या नवीन बलित पर्वत भी यही थे। ये प्राचीन बलित पर्वत थे। अब आ जाओ डाइक क्या है, बहुत सिंपल प्रश्न है, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। डाइक 29, ज्वालामुखी निर्मित बहिवर्ती स्थलाकृति, ज्वालामुखी निर्मित आंतरिक स्थलाकृति, तटीय स्थलाकृतियां, हिमनद निर्मित स्थलाकृतियां, कौन सी स्थलाकृति थी? बहुत सिंपल प्रश्न है। यानी ये क्या था आपका इंटरनल डाइक, सबसे ऊपर बनती थी, जो हमने संरचना आपको ऐसे बताया था। देखिएगा यहां पर जो संरचना दिख रही थी ये क्या थी आपकी डाइक, फिर यहाँ पर लैकोलिथ था, फिर सबसे नीचे यहाँ बैथोलिथ, यही वाली संरचना है। तो क्या है ये आंतरिक संरचना। इंसेल वर्ग का निर्माण, अब इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इंसेल वर्ग और एक आता है आपका मोनेट नॉक, या इसको इंड्रम भी कहते थे। ये कुछ टोपोग्राफियों में से था संबंध कि नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति है, पवन द्वारा है या हिमानी द्वारा है। तो यहाँ हमने क्या कहा था, मरुस्थलीय क्षेत्र में अगर चट्टानें ठोस टिले रह गए पवन द्वारा तो उनको हम नाम देते थे इंसेल वर्ग, यानी कौन बना रही है आपका पवन। और ये दोनों जो है मोनेडनॉक और इंड्रम जो बनाता है वो कौन सी बनाती थी, नदी।
इरोजन साइकिल में पढ़ा था वहां। नेक्स्ट आ जाओ, देखो हिंद महासागर में सागर धाराओं की नियमित दिशा में परिवर्तन के लिए निम्न में से कौन कारक उत्तरदायी है? थर्टी वन, थर्टी वन देखिए, हिंद महासागर में जलधाराओं की जो नियमित दिशा में परिवर्तन हो रहा है उसके लिए कौन सा कारक जिम्मेदार होगा? क्योंकि हमने वहां बात भी की थी, उत्तरी हिंद महासागर की जलधाराएं अन्य महासागरों से अलग हैं, उसका क्या कारण था? देखिए यहां पर दो ऑप्शन हैं, दो कारण हैं, दोनों ही कारण ठीक भी हैं, लेकिन हम क्या जाएंगे, जो मोस्ट जो है नजदीक वाला कारक होगा उसकी ही हम क्या करेंगे, बात करेंगे। अब देखिए हमने वहां पर बात भी किया था कि हिंद महासागर एक परिबद्धता का मतलब हुआ, यहाँ परिबद्धता का मतलब होता है लैंडलॉक, लैंडलॉक का मतलब बंद है, बिल्कुल है, वो भी एक कारक बनता है। लेकिन जलधाराओं में दिशा में जो परिवर्तन ला रहा है, परिवर्तन लाने के लिए यहाँ क्या होता है कि मानसूनी पवनों का क्या होता है, प्रभाव बना रहता है। ग्रीष्म काल में दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी चलती हैं तो उस जलधाराओं उसका पैटर्न फॉलो करती है। शीतकाल जब आता है तो जल वायु की दिशा भी जो है परिवर्तित हो जाती है, तो नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की तरफ को चलनी शुरू हो जाती हैं। तो यानी मेजर फैक्टर ये है, दोनों आए हैं, अगर इसमें एक या बी वाला होता तो फिर दोनों हो जाते, लेकिन यहाँ पर जो मोस्ट प्रिवेटेड है वो जो होगा बी ऑप्शन होगा, कि यानी यहाँ हिंद महासागर में मानसूनी प्रभाव क्या होता है, ज्यादा होता है, इसी के कारण जलधाराएं भी मुड़ इसके कारण अलग होती हैं ये है, लेकिन यहाँ दिशा में परिवर्तन कर रहा है। यहाँ प्रश्न को भी पढ़ना है आपको, दिशा में परिवर्तन, दिशा में परिवर्तन तो जब ये है कि ये होता था आपका, यहाँ से ये विंड तोड़ेंगे तो यहाँ जलधारा चलेंगी, और शीतकाल में ये विंड ऐसे डायरेक्शन बदल दे रही है तो दिशाएं भी यहीं को चल जाएंगी। तो इसका आंसर क्या होगा, बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी तीन गर्म जलधाराएं हैं? आप बताइए इसमें कौन कौन से तीन गर्म जलधाराएं हैं और बाकी कुछ इसमें गड़बड़ होगी। बत्तीसवां, सबकी सब जो गर्म हो वो कौन सी जलधाराएं दिख रही हैं आपको? ए कह रहे हैं, हाँ चित्रा का आंसर सही आया है, मनोज का भी सही आया, परिणीति का भी सही आ रहा है। अब सही हो गया सबका आंसर। आंसर इसका है डी, गल्फ स्ट्रीम, मोजाम्बिक और ब्राजील वाले, ये आंसर होगा। गरम पूछ रहा है, नेक्स्ट, महासागरों के जल में लवणीयता की मात्रा सर्वाधिक किन अक्षांशों के मध्य में पाई जाती है? ये प्रश्न जो है पूछे जाने की संभावना है। ये दो तीन बार यूके ट्रिपल सी ने पूछ भी लिया है और आगे भी इसको जो है पूछेगा। और इसमें देखिए क्या कह रहे हैं, किन अक्षांशों के मध्य सर्वाधिक लवणता पाई जाएगी। सी आंसर कह रहे हैं, बिल्कुल सही है, यानी उष्ण कटिबंध के करीब जो ये वाला होगा। यहाँ लवणता इक्वेटर में जो है क्या होती है, संवहनिक वर्षा हो जाती है, नहीं हो पाता है। और 40 से ऊपर तो फिर शीत वाला चल रहा है तो वहां नहीं होगा। फिर आइए, अब इसमें यह पूछा है कि हिंद महासागर की जलधारा नहीं है। कौन कौन सी नहीं है हिंद महासागर की जलधारा? सीधे लगाओ जल्दी से आंसर। हाँ बिल्कुल सही है, डी बेंगुला। बेंगुला की जलधारा कहाँ की है? दक्षिणी अटलांटिक महासागर की। बाकी सबकी सब हिंद महासागर की हैं। नीलम मुकेश गलती क्यों कर रहे हैं? बी कहाँ से हो जाएगी? मोजाम्बिक की तो जो है मेडागास्कर के वेस्ट में चलती है। आगो हलास और मोजाम्बिक, ये था आपका मेडागास्कर तट, यहाँ से जो चल रही थी तो इसको आगो हलासी कहते हैं। और मेडागास्कर के वेस्ट में जो चलती थी मोजाम्बिक के सामने, तो इसको मोजाम्बिक की जलधारा कहते हैं। तो हिंद महासागर की दोनों हैं, ये नहीं है। ये जो है अफ्रीका के वेस्ट में जहाँ शीत मरुस्थल, जहाँ जहाँ आपको गर्म मरुस्थल दिखाई दे रहे थे वहां पर चलती। अब एक प्रश्न है, इसको देखिए, कथन कारण वाला इस टाइप के भी प्रश्न बन सकते हैं। कथन कारण देखिए, भूमध्य रेखा के दोनों ओर 5 से 8 डिग्री अक्षांश तक के क्षेत्रों में वर्ष भर वर्षा होती है, ठीक है। अब दूसरा उसका कारण बता रखा है कि उच्च तापमान एवं उच्च आर्द्रता के कारण भूमध्य रेखा के निकट अधिकतर दोपहर को संवहनिक वर्षा होती है। क्या कथन कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी सही है? ए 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 कर रहे हैं सब। एक का बी आंसर आया है किसी का भी, कुछ बी कह रहे हैं, कुछ ए कह रहे हैं।
कुछ सी भी आ गए हैं अभी, अब सी वाले भी आ रहे हैं कि ए सही है किंतु आर गलत है। अभी डी वाले भी आ गए, अरे वाह गजब, ए गलत है किंतु आर सही है। अब इसमें देखिए सभी का आंसर कुछ अलग अलग टाइप से आ रहा है, इसको आपको समझना पड़ेगा कि कथन कारण वाले क्वेश्चन में ही फंसते हैं ज़्यादातर। अगर ऐसे प्रश्न ज़्यादा बन गए तो समस्याएं उत्पन्न होती हैं। अब वो कह रहा है देखिए फाइव से लेकर आठ डिग्री। अब यहाँ हमें देखना पड़ेगा कि इक्वेटर जीरो से लेकर टेन डिग्री तक तो होता ही है। अब उसने बीच का उठा लिया फाइव से लेकर एट, तो तब भी इक्वेटर ही हुआ, उससे कोई बड़ी समस्या नहीं है। अब यहाँ पर कह रहा है कि वर्ष भर वर्षा होती है, बिल्कुल सही है कि यानी यहाँ पर वर्ष भर वर्षा होती है। अब फिर उसका कारण कह रहा है कि उच्च तापमान तथा उच्च आर्द्रता। अब इक्वेटर पर सूर्य की किरणें वर्ष भर लंबवत पड़ती हैं, तो वर्ष भर लंबवत पड़ेंगी तो तापमान ज्यादा होगा। जब तापमान ज्यादा होगा तो वायु गर्म होकर ऊपर उठेगी, और वायु गर्म होकर ऊपर उठेगी तो अपने साथ क्या ले जाएगी, आर्द्रता भी ले जाएगी। तो आर्द्रता ले जाएगी तो यहाँ क्या कर देती है, वो संवहनिक वर्षा कर देती है, यानी कन्वेक्शनल रेनफॉल हो जाती है। तो इसका देखिए कि कथन भी ठीक है और कारण भी उसका क्या कर रहा है, स्पष्टीकरण कर रहा है। तो आंसर क्या होगा, ए की तरफ को जाएंगे। कहाँ जाएंगे, ए। नेक्स्ट, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत बढ़ जाने पर निम्न में से क्या घटित नहीं होगा। ये देखिए क्या है, क्या घटित नहीं होगा। गया लगाइए आंसर। अब CO2 की मात्रा का बढ़ना, अब ये CO2 आपका किसके लिए जिम्मेदार था, पार्थिव विकिरण। पार्थिव विकिरण जानते हैं आप, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, यानी ये अर्थ थी आपकी और ये इसका वायुमंडल था, यहाँ से जो है सोलर रेडिएशन आती थी, इसको हम सौर विकिरण कहते थे, और जिसको पृथ्वी एब्जॉर्ब करती है तो उसको हम क्या कहते थे, सूर्यातप, इंसोलेशन। अब ये पृथ्वी क्या करती थी, जितनी मात्रा आई उसी को क्या कर देती थी, वापस कर देती थी। लेकिन यहाँ जी एच जी गैसेस पाई जाती हैं जिसमें सी ओ टू जो है मुख्य होती है, और इसका भी योगदान कितना, सिक्सटी परसेंट रिस्पॉन्सिबल यही होती है, इसको जाने नहीं देती है। तो वायुमंडल जो है गर्म इसी के कारण होता था। देखो पहला तो ठीक है, पृथ्वी गर्म हो जाएगी, अब जब गर्म होगी तो ध्रुवों की बर्फ भी पिघलेगी ही पिघलेगी। फिर यहाँ कह रहा है कि समुद्र तल घट जाएगा, समुद्र तल घट नहीं जाएगा, समुद्र तल बढ़ जाएगा, ऊपर आएगा। जब बर्फें पिघलेंगी तो सी लेवल क्या होगा, ऊपर आ जाएगा, वायु ताप तो बढ़ ही जाएगा। तो इसका आंसर क्या हुआ आपका, सी। नेक्स्ट, पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक होती है, यानी मरुस्थल कहां पर ज्यादा होते हैं, जीरो डिग्री, तेईस डिग्री, पचास डिग्री या सत्तर डिग्री।
बताया था हमने, तापमान पेटियों में बात किया था कि मरुस्थल कहाँ पाए जाएंगे, बी आंसर में यानी ठीक है तेईस डिग्री। और ये क्षेत्र ही हमने बताया था आपका पंद्रह से लेकर तीस डिग्री नॉर्थ साउथ महाद्वीपों के वेस्ट भाग में क्या पाए जाते हैं, मरुस्थल ज्यादा पाए जाते हैं। मानव द्वारा बनाए गए उपग्रह को, सैटेलाइट को कहाँ छोड़ा जाता है वायुमंडल की संरचना वाला में? थर्टी एट, थर्टी एट का समताप मंडल कह रहे हैं या पहले वाले का बी कह रहे हैं? थर्टी एट का, थर्टी एट में, थर्टी एट का ए मध्य मंडल, बी समताप मंडल, डी ए, सब कंफ्यूज हैं, ए ए मध्य मंडल, सब ए वाले हैं, सबका गलत है, डी होगा। ये संरचना बताई थी, सबसे पहले क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर इसके बाद आता था आपका आयन मंडल या ये थर्मोस्फीयर, देखो ताप मंडल, तो ताप मंडल में छोड़े जाते थे, यहीं पर रंगीन रोशनी भी उत्पन्न होती, यहाँ सिर्फ एनसी बनता था बस, नॉक्टेड क्लाउड, निशादीप्त बादल। तो इसको कहाँ है, ताप मंडल के अंदर ही क्या है, आयन मंडल भी, तो आयन मंडल में छोड़े जाते हैं। सबका आंसर गलत आ रहा था। नेक्स्ट देखिए, वो नियमित हवाएं जो गरजती चालीसा, प्रचंड पचासा और चीखता साटा के उपनाम से जानी जाती हैं, निम्न में से किस प्रकार की हवाएं हैं? बहुत आसान सा प्रश्न है। वेस्टर्न लीज यानी पछुआ पवनों को दक्षिणी गोलार्ध में समुद्र से टकराने के कारण क्या करती हैं, तीव्र आवाजें उत्पन्न करती हैं, जिन जिन अक्षांश से गुजरती हैं उन अक्षांशों के नाम पर उनका क्या कर दिया जाता है, नामकरण। चालीस पे गुजरेगी तो चालीस। नेक्स्ट देखो, चीन तुल्य जलवायु, ये देखिए बार बार मैंने कहा था ये प्रश्न पीछे पड़े रहता है आयोग कि चीन तुल्य जलवायु को जो है हमेशा जो है पूछता ही पूछता है कि किन अक्षांशों के मध्य स्थित है। तो देखिए थोड़ा सा फाइव से तीस, तीस से पैंतालीस, पैंतालीस से साठ, ये साठ से पिछहत्तर। फोर्टी का आंसर बता लगाइए थोड़ा सा। फोर्टी का ए कह रहे हैं रावत शोभा। पांच से तीस में तो चीन तुल्य तो नहीं होता है, ये तो गलत आंसर। हाँ सभी का आंसर है तीस से पैंतालीस महाद्वीपों के पूर्व की विशेषता थी, तीस से पैंतालीस नॉर्थ साउथ महाद्वीपों के पूर्व। सी आंसर, बी नहीं होगा, सी। पैंतालीस से साठ मैं ईस्टर्न पार्ट में सेंट लॉरेंस आ जाएगा और वेस्ट में जो है यूरोप तुल्य आ जाएगा, बी होगा बस, सी आंसर नहीं है ना, आंसर सी है, बी नहीं होगा। यहां अलग अक्षांश है, इसको थोड़ा सा देखिएगा, आंसर सी है।
अब देखो आई गया एक प्रश्न, अभी मैंने बता दिया था, ये भी जो है प्रश्न लीक हो चुका है। निशादीप्त मेघों का निर्माण कहाँ होता है? फिर वही क्वेश्चन है, देखिए अब जल्दी बताइए, अभी बता दिया मैंने, क्षोभ सीमा में, समताप सीमा में, मध्य सीमा में या मैग्नेटोपॉज में। ये तो मैंने अभी पहले ही बता दिया है, नॉक्टेड क्लाउड अभी बताया था हमने, निशादीप्त बादल सी। ये प्रश्न भी बहुत बार घूमता है, हालांकि लगता है इसी इजी है, लेकिन उसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि देखिए किस टाइप से बना रखा है, तो उससे जो है बात समझ में आएगी। डोलड्रम शांत पेटी निम्न में से किन अक्षांशों के मध्य स्थित है? डोलड्रम वाला 41 डी आंसर कह रहे हैं 5 डिग्री नॉर्थ से 5 डिग्री, ये नॉर्थ नॉर्थ कर दिया है, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हुई है, यहाँ आप साउथ कर सकते हैं, ठीक है। आंसर फिर भी आप सही जगह जा रहे हैं, थोड़ा सा यही मिस्टेक है कि क्या होगा, 5 डिग्री नॉर्थ साउथ दोनों के मध्य क्षेत्र को क्या कहते हैं, डोलड्रम, यानी इस क्षेत्र में जब व्यापारिक पवनें अभिसरण कर रही थी तो उसी को हम क्या कहते हैं, डोलड्रम कहते हैं। D answer. Next, Bharat में स्थल से घिरा हुआ राज्य कौन सा है जो लैंडलॉक हो? इनमें से कौन सा राज्य ऐसा है जो लैंडलॉक है? पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, कर्नाटक। 43, 43 का डी थोड़ा ही आंसर होगा। हाँ सही है, बिल्कुल सही, बिहार। मैं सोच रहा था आप बी लगा रहे हो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल नहीं है, बिहार है बस। बाकी जो है कर्नाटक भी लगा है, उड़ीसा भी लगा है और पश्चिम बंगाल भी समुद्र से लगा हुआ है, तो बिहार इसका राइट आंसर। हिंद महासागर के तट पर स्थित देशों में सर्वाधिक लंबी तट सीमा वाला देश कौन सा है? पाकिस्तान की ज्यादा है, भारत की ज्यादा है, श्रीलंका की ज्यादा है या म्यांमार की ज्यादा है? 44 इंडिया की ही ज्यादा है सबसे ज्यादा। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? बहुत बार रिपीट होते हैं ऐसे क्वेश्चन, सरल सरल वाले। 45 सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश, इसकी ज्यादा है। और ये पूछा भी जा सकता है क्योंकि हाल में ये क्या है, करंट में बना भी हुआ है, यहाँ जो है विद्रोह विद्रोह हुए हैं तो प्रश्न बनने की संभावना होती है।
अब देखो, एक ये संरचना के बारे में बात हो रही है कि निम्नलिखित भूवैज्ञानिक संरचनाओं का प्राचीनतम से नवीनतम की तरफ को संरचना के बारे में बताना है। जो भारत की जो संरचनाएं थी, आठ भागों में पढ़ लेते हैं हम, उन आठ भागों में से देखिएगा सबसे प्राचीन कौन सी है, फिर कौन सा आगे की तरफ को लगाना है। 46 का ए कह रहे हैं, 46 का ए, 46 का ए आ रहा है बहुत लोगों का, बहुत लोगों का, कुछ का डी आ गया, हाँ D D D D D D, C भी आ रहा है, ए भी आ रहा है, कुछ सी भी लगा रहे हैं, तुक्का भी लगना है, तुक्का भी लगाना बहुत जरूरी है, लगाते जाइए तुक्का भी, मतलब मिक्स है सभी का। इसमें डी वालों का आंसर सही है। सबसे पहली संरचना थी आर्कियन संरचना, फिर धारवाड़, फिर कुडप्पा, फिर विंध्यन, फिर गोंडवाना, फिर दक्कन ट्रैप, फिर आपका टर्सरी संरचना, आठ भाग थे, और फिर लास्ट था आपका क्वाटनरी संरचना। यही है सीक्वेंस। अब देखिए आर्कियन के बाद आर्कियन ना लेते हुए धारवाड़ से शुरू हुआ है, धारवाड़, कुडप्पा, विंध्यन, गोंडवाना, तो आंसर क्या होगा? डी। बी ना होते हुए डी। हिमालय पर्वतमाला का निर्माण निम्नलिखित में से किसके परिणाम स्वरूप हुआ है? अब इसमें थोड़ा सा बात कीजिए, कौन सा इसका आंसर सही है? किन किन प्लेटों के बीच टक्कर से हुआ है हिमालय पर्वत का निर्माण? 47, कुछ ए हैं, कुछ सी हैं, कुछ सी हैं, कुछ ए हैं, कुछ बी हैं, कुछ सी हैं। अब प्लेट विवर्तनी सिद्धांत आपने पढ़ा होगा, उसमें हमने बात भी किया था कि हिमालय की जो उत्पत्ति होती है दो प्लेटों की टक्कर से, भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट। यूरेशियन प्लेट जो थी महाद्वीपीय प्लेट थी, भारतीय प्लेट जो है क्या हुई, महासागर से होते हुए आ रही, तो महासागरीय प्लेट होगी। तो इसका आंसर होगा महाद्वीपीय एवं महासागरीय प्लेटों के अभिसरण से, और इसका डेंसिटी ज़्यादा होती है, घनत्व, ये निक्षेपण होकर नीचे जाती है, और महाद्वीपीय प्लेट का डेंसिटी क्या होता है, कम होता है, तो इसमें क्या होता है, फोल्डिंग होता है, तो आंसर सी। नेक्स्ट, गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियां निम्न में से किसका भाग है? अब <clears throat> देखिए हिमालय का भाग है, शिवालिक का भाग है, उत्तरी मैदान का भाग है, या दक्कन ट्रैप का भाग है।
ये वाला हमने जब राजमहल गैप को पढ़ा था, याद आ रहा होगा, राजमहल गैप या मालदा गैप की बात कर रहे थे, और वहां था आपका क्या, मेघालय का पठार। तो मेघालय के पठार के ऊपर ही ये पहाड़ियां हैं, गारो, खासी, जयंतिया। तो मेघालय का पठार मुख्य पठार से ही टूट के अलग हुआ है, तो आंसर बी। लास्ट दो क्वेश्चन हैं, अब इनके आंसर सही दे दीजिए। 49, लास्ट दो क्वेश्चन, इनके आंसर बताइए। तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर, बहुत आसान है, सभी ने सही बता दिया, दोदा बेटा। और पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट को जोड़ने वाली पर्वत या पहाड़ियां निम्न में से कौन सी हैं? कौन सा जो है ईस्टर्न घाट और पूर्वी घाट को जोड़ती है? तो क्या पालनी की पहाड़ियां हैं या नीलगिरी की पहाड़ियां हैं? अन्नामलाई पहाड़ी तो नहीं है, इलायची की पहाड़ी भी नहीं है। सभी लोग क्या कह रहे हैं, यही कह रहे हैं। तो ए हमने भी पढ़ाया होगा, यही होगा आंसर राइट। तो यही आपका क्या हुआ, राइट आंसर हुआ। अब ये जो है आपका एक लास्ट आपका जो है टेस्टिंग थी। टेस्टिंग में क्या है कि आप सभी लोग खरे उतर रहे हैं, कुछ प्रश्न कहीं कहीं पर गलतियां हो रही हैं, तो ऐसे थोड़ा सा बचिए गलती करने से, तो समस्या का समाधान हो जाएगा। योजना पत्रिका प्रकाशन विभाग है सर, लेकिन प्रकाशन विभाग के अंतर्गत जो है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का आता है, उसमें देखिएगा थोड़ा सा। चलिए अब एक टेस्ट और करेंगे कुछ दिन में ही, बहुत जल्दी ही। अब इस टेस्ट के हिसाब से सभी लोगों का प्रदर्शन ठीक है। थोड़ा सा क्या करो, अटेम्प्ट जो है जहां पर आप नहीं आ रहा है तो ऐसे में क्या करिए कि आप उस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, नेगेटिव नहीं होना है। और यहाँ आपको 100 में से अगर इतने नंबर हर कोई ले आता है 70, तो आपका सिलेक्शन लगभग हो जाएगा, लगभग नहीं कंप्लीटली ही हो जाएगा। 70 बहुत हैं, ठीक ठाक मार्क्स हैं, लेकिन 30 क्वेश्चन आपके छोड़ने के बन रहे हैं। अगर छोड़ने के बन रहे हैं तब छोड़िए, नहीं बन रहे हैं तो उनको भी क्या करिए आप अटेम्प्ट करिए ही करिए, क्योंकि जहां पर अता पता नहीं है वहां पर क्वेश्चन को क्या कर दीजिए, काट दीजिए। और जहां पर थोड़ा बहुत जो है फिफ्टी फिफ्टी इसका डाउट बन रहा है तो उसको क्या कर लीजिए, अटेम्प्ट कर लीजिए।
यहाँ दोनों ज्योग्राफी से लगभग बराबर क्वेश्चन आएंगे, इंडियन या वर्ल्ड नहीं कह सकते हैं। हो सकता है कि मिजाज क्या है एग्जामिनर का, अब वो किसके पास पेपर चला जाता है इस पर निर्भर करता है। ये जो है मैं भी इसको जो है प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि इंडियन ज्योग्राफी से ज़्यादा पूछेगा या आपसे वर्ल्ड ज्योग्राफी से। अब पता चला कि जो है जिस प्रोफेसर को पेपर सेट करने के लिए भेज दिया, अब वो वर्ल्ड ज्योग्राफी का है तो डेफिनेटली वर्ल्ड ज्योग्राफी से पूछ देगा ज़्यादा क्वेश्चन। अब हो सकता है कि जो दूसरा पोर्शन है वो इंडियन ज्योग्राफी के वाले के पास चला गया तो इंडियन ज्योग्राफी से जो है प्रश्न ज़्यादा पूछ लेगा। ये निर्भर करेगा कि किस पे पास जाएगा। आप दोनों एंगल से क्या रहिए, तैयार रहिए कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वैसे मोस्ट प्रोबेबिलिटी यह है कि बराबर जो है क्या करे जाएंगे, प्रश्न पूछे जाएंगे। हाँ बिल्कुल क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बेस्ड ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी क्वेश्चन जो है कॉन्सेप्ट बेस में ही ज़्यादा पूछ रहा है। अब शोभा मेहता कह रही हैं कि सर क्या पढ़ें या क्या नहीं पढ़ें। अब इस समय अब आपका पढ़ने का कोई समय नहीं रहा है, अब आपका रिवीजन का रहा है समय। रिवीजन कर रखिए, जो पढ़ रखा है उसमें विश्वास कीजिए, उससे एग्जाम निकल जाएगा। अगर लास्ट समय जो है होपलेस होंगे, हपड़ तपड़ करेंगे तो समस्या उत्पन्न हो जाएगी। जो भी आपने पढ़ रखा है एग्जाम निकालने के लिए सफिशेंट है, उन्हीं चीज़ों को क्या करिए, रिवीजन करते जाइए, बस हो गया। सोर्स एक ही रखिए, एक सोर्स को बार बार रिवीजन कर लीजिए, उससे एग्जाम निकल जाएगा। अगर सोर्स अगर आपने भगदड़ मचा दी कि यहाँ का भी पकड़ ले, वहाँ का भी पकड़ ले, यहाँ भी पकड़ ले, वो कर ले, तो उससे क्या होगा कि समय का दुरुपयोग होगा और एग्जाम जो है थोड़ा सा टफ बन जाएगा, क्योंकि जो है हर जगह कॉन्सेप्ट अलग अलग होंगे। तो वो समय अब आपके पास नहीं है। अब आपके पास समय जो है वो जो है आपके पास उसी को क्या करो, आप रिवीजन करिए। ठीक है, आराम से पढ़िए, बिल्कुल तनाव नहीं लेना है। जो सोर्स है उसी को जो है आप क्या करिए, यूटिलाइज कीजिए। नया कुछ मत पढ़िए, आप नया पढ़ने से कोई होना वाला है नहीं। ठीक है, पेपर सेट हो चुका है, जो आएगा वही आपके साथ पूछा जाएगा। हाँ प्रयास करते हैं, अगर कल पेपर बन जाएगा तो कल ही ले लेंगे, अगर आगे बन जाएगा तो आगे ले लेंगे। ठीक है, ठीक है, प्रैक्टिस कराएंगे, बात कर देंगे। तो चलिए ठीक है, सभी का प्रयास ठीक था, आगे मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में। सभी को tata, bye bye, good luck. Hopeless नहीं होना है, होपलेस होंगे तो वो चीज़ें क्या होगी, आपके लिए नुकसानदायक हो जाएगी। एग्जाम समय में जो है बिल्कुल भी होपलेस नहीं होना है। एग्जाम समय में कॉन्फिडेंस की आवश्यकता होती है। जो पढ़ रखा है आपने सबसे श्रेष्ठ पढ़ रखा है, आप निकाल के आओगे एग्जाम, ये तय है बस। ठीक है, चलिए फिर ठीक है, कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद सभी को, बाय बाय।